दर्म अनादी काल से चलता आ रहा है और उस में दिगंबर अवस्ता ही मानिय है और उस वक्त अकाल पड़ा सब स्वामी जी जंगल में भटक रहे थे अकाल पड़ा था इस वास्ते कई लोग दिगंबर अवस्ता से डंडा हाद मिले शापर उनको उस से स्वेतंबर और दिगंबर दो भेद पड़ गए इसके बारे में आपको क्या कहना है इतना मेरा प्रस् कुछ नहीं करना हमको जो चलवा चलने दो हम क्या करेंगे देखिए हमको क्या करना है प्राएं जो से बन गई है जो पंत बन गया है वो कभी नहीं मिटता है हमको केवाल इतना करना है हम अपने पंत पे विश्वास रखें दूसरे पंत का अपमान नहीं करें बस इतना ही हम संथों का संबान करनेんな Muslim IRL diva को अजिए यह मनुष्चि गती मनुष्य की गती कर्मों से लोती कि 151 फ्राइश्चन मेरा मनुष्य की ग gemachtी कर्मों से लोती है यहें वक्ती से बक्ति भी एक कर्म है तो कर्म कहो या भक्ति एक ही चीज है पुन्य कर्म करोगे मनुष्य गति प्राप्त होगे Shattambharinолог के लिए नहीं है और झाती नहीं बढ़ने कंजिने लोगर आहिरी किसी बीडिएलिन hippomas सकतिन के सुप्थिर कर दो इस बी आहिए приложिकों के लुग के लिए बिए डीयों के लिए haugरा आहिए वारे तर्फ तो उसके हुशा नहीं होती है, तो जहन में दिगंबर मुनी अभी मुँपट्टी नहीं लगा के बोलते हैं, उनके तरफ से हुशा हुटी के नहीं? दिखो, हिंसा तो कोई भी काम करो सम्मे होगी, मुँ में लगा ली नाक से तो होगी ना, सास तो लोगे ना, अब यहाँ थोड़ी लगा लेंगे बट्टी, समझ में आ रहा, तो अनावश्यक हिंसा मत करिये, आवश्यक हिंसा से कोई बच नहीं सकता है, वो उनकी सोच है, उन तो क्या उनको भी हम हिंसक बोलेंगे, नहीं, अपनी-अपनी सोच होती है, मनुष्यक के साथ कुछ हिंसा ऐसी है, जो आवश्यक है, उससे आप बचने, सास लेना ही पड़ेगा, पलके जपकना ही पड़ेगा, चलना पड़ेगा, भोजन करना पड़ेगा, हिंसा इसमें भ हो जाये है और या अए अग्रू देखिये और मखन हम Mercolay से वनाइज है इसा क्यों कही तेखिए उला भले आकाश से गिरता हुआ लेकिन आकाश से गिरता हुआ पानी शुद्ध होता है प्रासुक होता है लेकिन जब वो नीचे तक आता है और किसी इस्थान पर अंतर मुह ठेहर जाता है तो उसमें जीवों की उत्पत्ती हो जाती है इसलिए उसको नहीं खाते हैं दूसरी बात मक्खन मक्खन का टाइम पिरियड बहुत कम होता है तो मक्खन अधी आपने निकाला है तो निकालने के वाद उसको अंतर महुर्ट में गरम कर लेना चाहिए उससे घी बन जाएगा लेकिन आपने अंतर महुत में उसे गरम नहीं किया तो उसमें जीव उत्पन हो जाएंगे इसलिए तुरंत का निकला तो कोई खाता नहीं है उसको निकाल के रख देते हैं बजान में जो मिलता है तो उसमें जैन धर्म के अनुशार, साइंस के अनुशार जीवों की उत्पत्ती हो जाती है इसलिए वो अभक्ष हो जाया करता है मक्खन निकाल के उसको तुरंत गरम करो घी निकालो, घी खाओ, मक्खन क्या खाना अच्छा तुम पूछने आई बो नहीं पूछ सकते नहीं उन्होंने कहा कि हम नहीं पूछ सकते उनका यह प्रशन है कि अपनी यहाँ पे तिर्षंकर का जनम होता है उनको पता रहता है कि वो तिर्षंकर बनने वाली है पिरभी मतलब 5 तिर्षंकर से ब्रहम चारियर है और अज़ने टिर्षंकरों ने विभ्या क्यों गई जबकि ब्रह्मचारिय का आपने यहां पर इतना जाना महत हो है यह उनका प्रश्ण है और फिर इसके बाद में अच्छा उनको आप जेक्शन इससे है कि बाकी ने साधी क्यों करी अच्छा इससे तुमको बड़ा आप जेक्शन कमाले तुमने अपनी कर ली भगवान ने कर ल करना चाहिए क्योंकि सास्त्रों का विधान है ती तंकर को चार पुरुशार्थ करना पड़ते हैं धर्म अर्थ काम अंतिम पुरुशार्थ मोक्ष है काल दोस के कारण हुन्डा अवसर्पणी काल नहीं समझे होगे उत्सरपणी अवसरपणी दो काल होते हैं समझ में आ रहा उत्सरपणी में हर चीज की ब्रधी होती है आईयू की, हाइट की समझ में आ रहा ग्यान की सब बढ़ते बढ़ते होता जैसे रिशब देव का सरीर 500 दनुज तो अवसरपणी काल में वो कम होते जाता है महावीर तक साथ हांत का बचा उत्सरपणी में क्या होता है छोटे से बड़े होते है उत्सरपणी में क्या होता है सब चीजों में ब्रद्धी होती है ऐसे असंख्यात उत्सरपणी और उत्सरपणी काल वीतने के बाद एक हुंडा अवसर्पनी काल आता है समझाएं हुंडा अवसर्पनी कब आता है असंख्यात उत्सर्पनी मने ब्रद्धी अवसर्पनी मने हानी होने के बाद एक हुंडा अवसर्पनी काल आता है और उस काल में ऐसे कारे होते हैं जो किसी काल में नहीं हुए यसे तीठंकर की पुत्री होना चक्रवर्ती का मान भंग होना और पांश तीठंकर का साधी नहीं करना ये काल दोस है अच्छी बात नहीं है समझ में आ रहा? क्योंकि तीठंकरों से संसार और मोक्ष दोनों चलता है इसलिए यदि तीठंकर विवाह नहीं करेंगे तो लोग विवाह की परंपरा जानेंगे कैसे फिर आदमी पशुवत विवार करेगा समझ में आ रहा? तो विवाह की ग्रस्त आस्रम की विवस्था बनाने के लिए तीठंकर को शादी करना पड़ती है पांचने नहीं की ये काल दोश है अब जो तो विवीसी होगी वो सब विवाह करेंगे संतान की उत्पत्ती होगी अंतिम आस्रम मोक्षास्रम लाष्ट वाला होता है इसलिए जिनने नहीं की वो बहुत अच्छी बात नहीं है वो एक पुरुशाद से वंचित रहे गए तीठंकर प्रकती सर्वोत कृष्ट पुन्य प्रकती है तीठंकर को उस जनम में सारे सुख भोगना पड़ते हैं पांच तीठंकर काम पुरुशाद से रहत हो गए ये कमी है ये अच्छी बात नहीं तीठंकर के लिए आप लोग ब्रमचारी वनो तो अच्छी बात है समझ में आ रहा है तीठंकर के लिए रूल से हम लोगों के लिए नहीं हमने साधी नहीं की बहुत अच्छी बात है तीठंकर नहीं कर रहा है ये गलत बात है चलिए हमारा प्रेशन के मारेशन हो रहा है कि स्वाठ्याय करना इस चलाती है चलाती है तो चलाती है अब पूझा। फेस्बूक भी चलाती है चलाती है चलाता पूझा। जी महाराजी यह viral हो रहा है मेसेज की स्वाध्या करना चाहिए, पुजा आज नहीं करना चाहिए, पुजा में वही वही बात दुबारा दुबारा बोली जाती है, स्वाध्या में कुछ नहीं बातें सीखने को मिलती है, तो अपना समय पुजा में बरबाद नहीं करना, स्व सीमंदर भगवान का विदेच्षेट से आया होगा मैसिग वाट्शाप में क्या लिखा रहता है ना उसको ही पढ़ते हैं तो सीमंदर भगवान ने मैसिग विदेच्षेट से किया होगा कि पूजा में बक्त बरवाद मत करो पढ़ाई करो समझ में आ रहा लेकिन सीमंदर करना चाहिए देव पूजा गुरु उपासना स्वाध्याय संयम तप और दान है ना कितने कर्म हो गई है कौन कौन सी हुए बोले जना देव पूजा पहले नमबर के क्या अब मैं बाट साप की मानू या महावीर साप की मानू किसकी मानोगे बोलिए पहला नमबर उनने क्या बोला सो काम छोड़के क्या करो देव पूजा फिर क्या करो गुरू तीसरे नमबर पे स्वाध्याय समझ में आ रहा तो बाट साप पे जो चल रहा है नकालों से सावधान समझ में आ रहा सबसे पहला काम देव पूजा फिर गुरूओं की उपासना तीसे नमबर पे स्वाध्याय चोथे नमबर पे सैयम पांच में पे तप छट में पर दान समझ में आया छे कर्म कब करना चाहिए सट कर्मानी दिने दिने प्रती दिन करना चाहिए यदि जो बात वाट साप पे लिखी है ऐसी किसी आगम में लिखी हुई तो मुझे दिखा देना मैं अपनी भूल सुधार कर लूँगा समझ में आ रहा भगवान ने छे कर्म बोले हैं छेहों कर्म उसको करना चाहिए साधी से पहले जो बढ़ बदू की कुंडली मिलाई जाती है उसका कही जंद हमें बढ़नन है या फिर पंड़िव द्वारा चलाया गया था साधी ऐसा मामला है कितना भी मिलालो वो मिलती नहीं कितनी भी कुंडली मिलाओ पती यहां जाता है पत्नी यहां जाती है तो कितना भी आप मिलालो कुछ करलो जो पती से रहे तनी तनी वो पत्नी है ना तो कितना भी कुंडली मिलालो बेटा साधी की चिंता मत करो हमसे कुं कुंडली उनली जो मिलाते हैं मिलाएं नहीं मिलाएं मेरा मानना तो यह है कि कुंडली मिलाने से जीवन में खुशियां आएं या ना आएं मन मिलाने से खुशियां जरूर आती हैं मन मिला लो तुमारी साधी हो गई इस लफड़े में हो एक काम कर बेटा जिससे तुझे साधी करना है उससे कुंडली मत मिला अपनी बीबी की अपनी मम्मी से मिला यदि सास बहुत सही रही तो तू भी सही रहेगा मेरा प्रशन ये है कि अरिहन्त और तिर्तंकर में क्या अंतर है बहुत अच्छा देखो अरिहन्त सभी बन सकते हैं कोई भी व्यक्ति बन सकता है तीठंकर सभी नहीं बन सकते हैं तीठंकर 24 हुआ करते हैं जो भी घाती कर्मों का नाश करता है तपश्या के द्वारा वह अरिहंत बन जाता है तो अरिहंत बनना सरल है तीठंकर बनना कथे नमस्तो मालाजी मेरा ये प्रस्णे एक इंद्र जीव ऐसे क्या पुण्ड करता है ताकि वो दो इंद्र पी इंद्र बनता है ना तो उसका धर्म का उपदेश मिलता है ना तो वो देख सकता है इंद्र मेरा शंकर बहुत अच्छा प्रस्णे कि मनुष्य भाव पाने के लिए एक इंद्र जीव क्या करता है दो इंद्र तीन इंद्र ये तो पुण्णे से मिला करते है वो लोग तो कोई पुण्णे करते नहीं है फिर उन्हें मनुष्य भाव कैसे मिल जाता है या दो इंद्र परियाए कैसे मिल जाती है धीरे धीरे उसका विकास कैसा होता है देखो हम मनुष्य हैं हमें ज़्यादा पुरुशार्थ करना पड़ेगा जो एकिन्री है उसे कम पुरुशार्थ करना पड़ेगा जो जितना निर्वल होता है उसे थोड़े से काम में ज़्यादा फल मिलता है और जो बलवान होते हैं, उन्हें बड़े काम में बड़ा फल मिलता है, जैसे आपने कहा एक गिलास पानी लाओ, आपकी पत्नी ले आई, कोई भी ले आप, पत्नी के पास ले गए, कोई भी चलेगा, कोई बहुत जादा प्रसंसा नहीं मिलेगी है न, लेकिन यदि एक साल का बच्चा एक जग उठा के ले आए, तो आप क्या कहोगे, अरे इसने इतना बड़ा काम कर दिया, क्योंकि वो छोटा है, उसकी शक्ती कम है, वो छोटा भी थोड़ा सा भी बड़ा काम करे तो बड़ी प्रसंसा मिलती है, तो हमें अपनी परियाए बड़ा पुन्य करना बगवान को चढ़ा दिया, तो समझना पुन्य के कारण वो एक इंडरी, दो इंडरी, तीन इंडरी परियाएं में जन्म ले लेता है, चामल चढ़ाया, ये जो पत्थर है भगवान का, ये पत्थर सेप्टिक टैंक में भी लग सकता था, सीडियों में भी लग सकता था, ल उन्होंने अपने पैर कमंडल से धो लिये, उनका गंदोदक किसी पेड़ के पास चला गया, इतना ही पुन्य उसके लिए बहुत है, क्योंकि वो पूजा पाठ नहीं कर सकता है, गौम्टेशर बाहुवली भगवान का अविशेक हुआ, उनकी अविशेक का गंदोदक, जि मैं में ले लिया करते हैं, नमस्तु मैत, नमस्तु मैत, नमस्तु मैत, मेरा प्रशन ये कि नमोरियंतानम किसने बनाया और उसमें इतनी शक्ति कैसे आए? नहों अरिहंत आणम किसी ने बनाया देखो अरिहंत आणम किसी ने बनाया नहीं अरिहंत हैं सिद्ध हैं आचार हैं ये पद हैं इसका लेखन किया गया है सबसे पहले आचारे पुष्पदंत और भूत वली महराज ने सठखंड आगम ग्रंथ में नमुकार मंत्र का लेखन किया है बनाया नहीं है ना यदि बनाया होता आचार पुझदन भूत वली ने नमुकार मंत्र बनाया होता तो आचार पुझदन भूत वली तो अभी हुए हैं 2000 साल पहले लेकिन पारसनात ने नाग नागिन को नमुकार मंत्र सुनाया इसका मतलब ये मंत्र पहले से ही है सदा से है, सदा रहेगा इसे किसी ने बनाया, नहीं है और इसमें शक्ती कहां से आई? शक्ती भक्ती से आती है जो भक्ती से नमुकार पढ़ता है उसके मंत्र में शक्ति प्रगट हो जाया करते हैं भावो में अशुद्धियां कैसे आती है भावो में अशुद्धियां कैसे आती है तुम सुद्ध हो अशुद्ध हो कैसे आती है सुद्ध वाले से असुद्ध का क्या पूछ रहे देखी भावों में अशुद्धी आती हैं इंद्रियों की आसक्ती में जीने से जो इंद्रियों का गुलाम रहता है उसके भाव अशुद्ध होते हैं और जो इंद्रियों को जीत लेता है उसके भाव शुद्ध हुआ करते हैं इसलिए इंद्रियों को जीतिये, अपने मन को वश में रखिये, भावशुद्ध हो जाए। अच्छे और बुरे में कैसे फर्क करें। अच्छा और बुरा कुछ भी नहीं होता दुनिया में ना कोई अच्छा होता है ना बुरा होता है अच्छा बुरा होता है उसका रिजल्ट समझ में आरा यदि रिजल्ट अच्छा है तो बुरा काम भी अच्छा है और रिजल्ट खराब है तो अच्छा काम भी बुरा हुआ करता है तो अच्छा और बुरा करते समय पता नहीं चलता अच्छा और बुरा रिजल्ट के समय पता चलता है पेपर अच्छा हुआ या बुरा हुआ सोचने से कुछ नहीं होता जब मार्क सीट आती है तब पता पड़ता है अच्छा हुआ या बुरा हुआ तो कोई भी कार करते समय उसकी रिजल्ट का ध्यान रखो रिजल्ट यदि ध्यान है तो हर काम तुमारे लिए अच्छा नमस्तूर करती क्यों करते हैं? देखो बड़े बड़े लोग करो कितने लोग देखते हैं? हजार लोग देखे तो आँखें कितनी हो गई? डबल डबल आँखों से जब निहारते हैं तो भगवान को दृष्टी दोस्त ना लग जाए इसलिए दृष्टी दोस्त उतारने के लिए साम को आर्थी किया करते हैं प्रितिमा की क्योंकि प्रितिमा को बारवार देखो तो कहते हैं न नजर लग गई हैं तो ऐसा नहीं कि इनसान कोई नजर लगती है पदार्थों को भी नजर लग जाती है इसलिए उसका दृष्टी दोस्त आर्थी के माध्यम से उतरता है और यह दृष्टी दोस उतारने की विधी महापुरान में जब सट कुमारियां चपन कुमारी माता की सीवा करने आती है तो आचार जिनसेन स्वामी ने कहा है वो साम को माता का दृष्टी दोस उतारा करती है तो जो बहुत सुन्दर होता है उसको नजर लगती है इसलिए भगवान की आरती उतारी जाती है नमस्तु माराजी नमस्तु माराजी मेरा प्रश्णिया है पहले जितने भी समराठ हो गए उन्होंने दुनिया जित ली और दुनिया जितने के बाद अल आफ सडन उनको जैसे की अशोख है भरत है राम है दुनिया जित के आने के बाद उनको अल आफ सडन वायराग्य प्राप्त होने के बाद उसके बाद उनका इतियास किसी को मालूम नहीं, उनके फैमिली का क्या हो गया, उनका करतव पहले उनके जो प्रजा है, उनके प्रती उनका करतव था, कि उनको वहराग्य प्राप्त होने के बाद जाना उनका करतव था, उसमें से फरक कमसा था, देखें, समझ गए, हकीकत में पूछा जाए, करतव थे होता क्या है, वाटिज करतव, करतव थे क्या होता है, परिवार, संसार, इनकी बिवस्त्वा बनाना ये करतव थे है, कि अपनी आत्मा का कल्यान करना ये करतव थे हैं, परिवार तो देखो, चलो वो बैराग नहीं लेते, मौत आती बीच में ही चले जाते, फिर क्या मौत से कहते, मेरे परिवार का क्या होगा, समाज का क्या होगा, ध्यान रखना, मनुष्य हो, मनुष्य का करतव, घर परिवार नहीं होते हैं, मनुष्य के छे करतव हैं, की सेवा करना हमारा करतब नहीं है परिवार पालन करना हमारा करतब दूंह एक गाड़ी से अभी एक्सिडेंट हो जाए सब करतब भी धरे रहे जाएंगे और इक बात याद रखना प्रतेक जीव अपना-पना भाग के साथ ले करके आता यह जन्म भी यदी माता पृता दुनिया से चले जाए तो उसके साथ बच्चा नहीं जाता है वह अपनी जिन्दगी जी लिया करता है ये भ्रमने कालो कि छिपकली कह रही मैंने छत को समाल रखा है समझ में आ रहा मैं नीचे उतर गई तो छत गिर जाएगी ये हमारे करतब नहीं कारी को दे कर गए उनने संसार का भी करतब निभाया और अपनी आत्मा का भी करतब निभाया है तो जीवों की हिंशा करता है तो उसको पाप लगना चाहिए उसको पाप कर्म का बंधोना चाहिए और पाप करन का बंद होने से वो मतलब उसके पाप बढ़ते जाएंगे तो उसको नेक्स जनम में भी बुरा बव मिलेगा और बुरा मिलता रहेगा तो मतलब ऐसा कैसे हो सकता है मतलब ऐसा जीव कैसे उस कंडिशन से बाहर आ सकता है देखो सिंग हिंसक प्राणी है प्रकति से प्राकरतिक है वो उसकी अपनी मजबूरी है समझ में आ रहा लेकिन कुछ सिंग ऐसे भी है जिने जब साधूं का उद्वोधन मिलता है तो वै जब उनको समझ आती है तो वै मानसाहार छोड़ देते हैं ऐसे सेर बहुत कम है और ऐस सेर यदि छोड़ता है तो आगे जाके भगवान महावीर बन जाया करता है तो पशूवी समाधी करते हैं पशूवी त्याग करते हैं यदि उन्हें सत उपदेश प्राप्त हो जाए तो वह सब कुछ छोड़ जकते हैं तो वहाँ पे आपने देखा अमर्चंद दीवान ने सेर को जलेवी खिला दी ती इसी युग में कल युग में मांस छुड़ा करके जलेवी उन्होंने खिला दी ती तो ऐसे केस बहुत कम होते हैं लेकिन सेर की यदि प्रबत्ती है नेचर है तो जो प्राकृतिक रूप में हैं उन्हें पाप तो बनता है पर इतना नहीं बनता वो जानवर है ना समझ है हम समझदार खाएंगे तो हमको पाफ का बंद जरूर होगा वो उसकी बिवस्ता है मजबूरी है लेकिन कुछ लोग कुछ ऐसे भी जानवर हैं जो संबोधन प्राप्त करके अपने जीवन को सफल कर लेते इसके एडिशन में एक प्रशना था कि जैसे कुछ लोग जो हते हैं मतलब पैरेंट्स भी उनके मानसाहर करते हैं तो वो उनके बच्चों को भी वही सिखाएंगे तो उनके बच्चों की क्या गलती है बच्चों की गलती नहीं है गलती मावाप की भी नहीं है, बच्चों की भी नहीं है, उनको सद सिक्षा शदुखदेश नहीं मिला, उनको सिक्षा संसकार नहीं मिला, मनुष्य किसी भी कीमत पे मानसाहारी नहीं है, समझ में आ रहा, मनुष्य तो शाकाहारी ही है, मानसाहारी जो होते है, जब पानी पीत गाय जब पीती है तो जीब से चांट के नहीं पीती है वो डारेक्ट पानी पिया करती है मानसाहारियों की नाखुन बड़े होते हैं मानसाहारियों की आखें रात में चमकती हैं अंधेरे में शाकाहारियों की नहीं चमका करती हैं मानसाहारी के दो दात बहुत बड़े-बड दाट नहीं है, हमारे बड़े-बड़े नाखुन नहीं है, हमारी आखें राट में नहीं चमका करती है हम पानी ग्रास से घूट-घूट पीते हैं और धिन्सक प्राणी घूट-घूट नहीं पीता है, इसलिए मनुष्य प्रकति से साकाहारी है, यदि वो मानसाहार करता है, तो प्रकति के बृद्ध काम करता है, इसलिए उसका पाप का बंध जादा है तो हमारी ड्यूटी है, हम साकाहारी है, इतना होने से कुछ नहीं होता है, आपने प्रश्न किया है, अब आपकी जितनी भी आईउ हो, पचास साल, साट साल, किते साल क्यों हो गया है 29, आओगे जितना भी जी होगे, एक संकल्फ करो, हम एक मानसाहारी को शाकाहरी जरूर बनाएं